जमात दस्वें दी कहानी बाकी सब सुकसांद है दचेवा दिन है अज जसे इस कहानी दे गोण पातर जागर फोजी अते इस कहानी दे अंत उपर दिसकेशन करांगे बाकी सब सुकसांद कहानी दी पांच दिनां दी चर्चा दो बाद साड़े सामने ए तत परताखुंदे हन की ए कहानी दा लेखक अते मुख पातर शिरी मुहन पंडारी जी हन इस कहानी दा मुख उदेश मुनुख नू आशावादी बनोना है इस कहानी दा विशा पेंडू लोकां दी अनपडता उनना दी रहनी बहनी पाई चारे अपनत आते ओकणां दी चलक पेश करना है इस कहानी दे अन्त ते जागर फोजी दे पातर उपर चर्चा करांगे विद्यार्थी इहे दूमें प्रशन आपनिया कापियां उपर लिखनगे अते रिवाइस करनगे हांजी कहानी बाकी सब सुकसांद दे शिक्स प्रशन, कहानी बाक्की सब सुख सांध है दा अंत के हुज्या हुंदा है उत्तर, कहानी बाक्की सब सुख सांध दा अंत बहुत ही सुखान तक अते सिख्या दायक टांग नाल हो निबड़या है असलविच अन्त विच जदों हारकॉर लेखक कोलों अपने पुत्तर जागर फौजी नो चिठी लिखवूं दी है अथे अपनी कबील दारी दे सारे दुख फुरोल दी होई परतक कर दी है के उस दे पुत्तर जागर फौजी और नो करतारों देकर पहला दो दिन पुत्तर होके गुजर गया है ते ओ आप मंजे ते मरन कनारे पई है ता एह सुन के लेखक सुन जा हो जानता है पर फिर ओहो हारकॉर दा मनोबल वदों देया होया ते उसनों दिलासा ते तसली दिन देया होया एह शब्द कहनदा है के पाबी दी उमर लंबी चाही दी है चाची एसले एदा इलाज त्यान नाल करवा ते नाले जिऊंदा रहे साड़ा बाई ओदी ता लिखी ही एनने को सी ता लेखक दे एह शब्द सुन के हारकॉर कुछ होंसले विच हो जान दी है ते फिर अपने सिर्थे रखे खदर दे परने नलहांजू पूँच दिया उसनों एक वार वाज के चिठी पढ़के सुना दिन्दा है ते फिर कोई पुली चुकी गल लिखवों ले केंदा है ता हर कौर दे मुहूं इहे शब्द सुन के के लेख दे पूत बस पूत लेख दे बाकी सब सुकसांद है ता ए सुन के लेखक दे हत्थों कलम डिग जन्दी है ते ओ दुखा नाल किरे हून दे बावजूद हार कौर नूँ चड़दी कला विच वेख के दंग रह जन्दा है Dear students, इस आंसर नूँ हूर जयदा पॉलिश करन ले You can take the help of your textbook at page number 55 plus 56 हांजी सदा दूसरा प्रशन है जागर फॉजी दा पातर चितरन करो हांजी इस दा पहला पॉइंट है जान पशान जागर फॉजी इस कहानी दा एक गौन पातर है गौन दा अर्थ है एक माइनर पातर जागर फौजी इस कहानी दी मुख पातर हरकोर दा इकलोता पुतर है उस दी ती दी पोदा प्राहे ते करतारो दा पती है जो मुख तोर दे पेंडू पिशोकर नाल सबंदत किसान परिवार नाल सबंद रखता है इस दा दूसरा पॉइंट है बारू नाल मो रखन वाला जागर फौजी दा अपने वैड के बारू नाल बेहद मो प्यार है एकल कहानी विच उस वले परताक हुन दी है जदों ओस नू वेचन तो मना कर दिन दा है ते बारू ना दे वैड के लिए मेले विचों कुंगराला ते नथा खरीद के लिए होदा है जो बारू नू पौणियां वे नसीब नहीं हों दी है हाँ जी जागर फौजी दे पातर दा अगला पॉइंट है सुनक्खा सुनक्खा दा अर्थ है सोना खुबसूरत हाँ जी जागर फौजी शकल दे तोर दे बहुत ही सुनक्खा दे सुना गबरू है ए गल हारकॉर दे हवाले नल उसले परता कुंदी है जाद ओ जागर फौजी दे चेरे मूरे दी तुलना अपने पूत्रे नल कर दी हो दी है कि तिखा नाक चोड़ा मत्था परमाचिहरा ते उसनो एंज परती तुनता है कि जिमें उस दा पुत्रा हूब हूँ उस दे पुत्तर जागर फौजी दी ही तस्वीर हुवे अगला पॉइंट है परिवार्दा सहारा जागर फौजी हर कोर दी गल्तों पर तक खुंदा है कि उस सारे परिवार्दा आसरा है ऐसे लिए हर कोर उसनो अपने ती दी पूदे परोने दी पाल कर ले केंदी है ते करतारों दे इलाज नो मुख रख देया हुया उसनो नामा कटा के कार वापस अउनले भी केंदी है समुचे तोर ते जागर फौजी इस कहानी दे एक गौन पातर है वो बैड के बारू नल मुह रखन वाला है शकल दे पक्खुं खुबसूरत गबरू है आपने पूरे परिवार्दा सहारा है आते पेशे दे पक्खुं बेशक एक फौजी है पर आपने पेंड दे लोकां विच आदर ते प्यार्दा वी पातर है सारे विद्यार्ती ए दुन्नो प्रश्यन आपनिया कापियां दे उपर लिखनगे ते इनननु नालुनाल रिवाइस करनगी तानवाद